नमस्कार, Chanakya IAS Academy के संपादकीय विश्लेषण में आपका स्वागत है। संपादकीय से संबंधित इस वीडियो की शुरुआत करते हैं कल पूछे गए प्रश्न के साथ। कल जो प्रश्न पूछा गया था वह प्रश्न है कि निम्न में से किस देश की पूर्वी सीमा पर एंडीज पर्वतमाला है। चार ऑप्शन है, option A Chile, option B Argentina, option C Paraguay और ऑप्शन डी बोलिविया। इसका सही जवाब है ऑप्शन ए चिली। चलिए अब हम शुरुआत करते हैं आज के एडिटोरियल की। ये रहा आज का पहला संपादकीय जिसका शीर्षक है टू टुगेदर, और इस संपादकीय को लिया गया है हिंदू न्यूज़पेपर से, और यह संपादकीय GS Paper टू में शामिल विषय द्विपक्षीय, क्षेत्रीय और वैश्विक समूह और भारत से संबंधित और अथवा भारत के हितों को प्रभावित करने वाले करार। तो चलिए देखते हैं इस संपादकीय को विस्तार के साथ। यह संपादकीय जिसका आधार है भारत अमेरिका के मध्य टू प्लस टू वार्ता। टू प्लस टू वार्ता का अर्थ यहां पर क्या है? इसका अर्थ है कि भारत के विदेश मंत्री और रक्षा मंत्री और अमेरिका के विदेश मंत्री और रक्षा मंत्री के बीच हुई वार्ता, और यह वार्ता हाल ही में दिल्ली में संपन्न हुई है। और इस वार्ता के जो परिणाम निकल कर आए हैं जरा उस पर गौर कीजिए। पहला परिणाम है basic exchange and cooperation agreement का संपन्न होना, मतलब इस समझौते का संपन्न होना। और बी का क्या है, उसके अलावा G S O M I A और L E M O A और C O M C A S A यानी कि कॉमकासा, ये चारों क्या है तो इसका पूरा वर्णन विस्तार से कल के संपादकीय में किया गया है। वहीं देखिए और जो अन्य परिणाम निकल कर आए उस पर जरा गौर कीजिए। स्वास्थ्य क्षेत्र और कोविड नाइनटीन, इन दोनों क्षेत्रों में दोनों देशों के द्वारा सहयोग की बात की गई। उसके अलावा अमेरिका में भारत के रणनीतिक पेट्रोलियम भंडार के निर्माण से संबंधित भी समझौता हुआ। और जो अन्य क्षेत्र हैं वो देखिए, नवीकरणीय ऊर्जा, अंतरिक्ष, साइबर स्पेस, आतंकवाद निरोध और नारकोटिक्स निरोध से संबंधित भी समझौते किए गए। उसके बाद दोनों देशों के द्वारा जो संयुक्त घोषणा पत्र जारी किया गया, उस संयुक्त घोषणा पत्र में पाकिस्तान का भी जिक्र है, जिसमें यह बात कही गई कि पाकिस्तान जो अपनी जमीन से सीमा पार आतंकवाद की गतिविधियों को संचालित करता है, तो इस सीमा पार आतंकवाद के विरुद्ध त्वरित एवं सतत कार्रवाई करे। उसके अलावा पाकिस्तान दो हज़ार आठ के मुंबई हमला और दो हज़ार सोलह के उरी और पठानकोट हमले में शामिल लोगों को जल्द से जल्द सजा दे। तो चलिए, ये तो ऐसी बातें जो प्रत्यक्ष रूप से लोगों को दिखी, लेकिन विश्लेषकों का यह मानना है कि अमेरिका के द्वारा भारत के साथ जो टू प्लस टू वार्ता की गई है और उसके बाद भी अमेरिका की जो विदेश नीति है वह कहीं ना कहीं चीन केंद्रित है। वह इसलिए क्योंकि माइक पॉम्पियो के जो बयान आए हैं उस बयान में चीन को एक चुनौती के रूप में देखा जा रहा है।
और अमेरिका यह प्रयास कर रहा है कि चीन के विरुद्ध एक गठबंधन का निर्माण हो और इसके लिए America US Indo Pacific policy पर बल दे रहा है। तो देखिए, अब यह स्पष्ट हो चुका है कि अमेरिका के प्रति चीन की जो वैदेशिक नीति है उसमें कटुता आ चुकी है और यह जो कटुता है यह अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में बदलाव का एक लक्षण है और यह जो बदलाव का लक्षण दिख रहा है इसके मायने दोनों के लिए महत्वपूर्ण है, ना केवल विश्व के लिए बल्कि भारत के लिए भी उतने ही महत्वपूर्ण है। परंतु अब यहां पर दो प्रश्न हैं। देखिए, पहला प्रश्न क्या है? पहला प्रश्न यह है कि चीन के प्रति जो अमेरिका की नीति दिख रही है, यह नीति क्या तात्कालिक है या दीर्घकालिक? ऐसा क्यों? ऐसा इसलिए क्योंकि जब चीन का उदय हो रहा था तब अमेरिका का नजरिया चीन के प्रति पूर्णतः अलग था। वह किस रूप में? वह इस रूप में कि अमेरिका को ऐसा लग रहा था कि चीन में जो आर्थिक वृद्धि हो रही है तो जितनी ज्यादा आर्थिक वृद्धि चीन में होगी उतना ही ज्यादा जो लोकतांत्रिक स्तंभ है वह चीन में मजबूत होंगे, लेकिन ऐसा नहीं हो सका। चीन के उदय के प्रति अमेरिका का यह जो नजरिया है यह तो सैद्धांतिक रूप है। व्यवहारिक रूप में बाद में यह देखा गया कि अमेरिका और चीन के बीच में कई दौर की वार्ताएं हुई, लेकिन अमेरिका का यह सकारात्मक नजरिया और वार्ता का परिणाम ये दोनों बाद में नकारात्मकता में बदल गए। और अब अमेरिका यह देख रहा है कि जो मौजूदा अंतर्राष्ट्रीय व्यवस्था है उस अंतर्राष्ट्रीय व्यवस्था के लिए चीन एक खतरा है या चीन के द्वारा उस अंतर्राष्ट्रीय व्यवस्था को चुनौती दी जा रही है। यही कारण है कि माइक पॉम्पियो ने ना केवल, ध्यान दीजिएगा, ना केवल एलएसी गतिरोध की चर्चा की, उसके अलावा भारत में जो अभी टू प्लस टू वार्ता हुई है तो इसके बाद कोलंबो, मालदीव और इंडोनेशिया की यात्रा भी कर रहे हैं माइक पॉम्पियो। अब इन सब का उद्देश्य क्या है? इन सब का उद्देश्य यह है कि चीन के द्वारा जो संप्रभुता का उल्लंघन किया जा रहा है विभिन्न देशों का और स्थल और समुद्र पर जो अंतर्राष्ट्रीय कानूनों का उल्लंघन किया जा रहा है उसे रोकना और इन क्षेत्रों में चीन के एक बेहतर विकल्प को तैयार करना। अब अगला सवाल किसके लिए है? यह सवाल है भारत के लिए। मतलब ये कि इन सब का भारत के लिए क्या मायने है या भारत के लिए क्या अर्थ रखता है। देखिए, जैसा कि विदेशी मामलों के विशेषज्ञों का कहना है कि अमेरिकी अधिकारियों की यह जो यात्रा हुई है, इस यात्रा के अगर प्रदर्शन पर गौर करें तो भारत और अमेरिका के बीच में जो मौजूदा समझौते हुए हैं उस पर 3 नवंबर को जो अमेरिका में चुनाव होने वाला है राष्ट्रपति पद का, और उसके जो परिणाम निकलकर आएंगे तो इन चुनाव परिणामों का किसी प्रकार का कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा भारत अमेरिका के समझौते पर। वहीं एक बात और गौर करने वाली, वह क्या? वह यह है कि माइक पॉम्पियो ने जो एलएसी पर बयान दिया, मतलब भारत और चीन के बीच में एलएसी पर जो गतिरोध चल रहा है और गलवान घाटी में जो सैनिक शहीद हुए उसका जिक्र अमेरिका के विदेश सचिव माइक पॉम्पियो के द्वारा किया गया था, तो भारत ने माइक पॉम्पियो के इस बयान पर एकदम संतुलन बनाए रखा।
जो यह संकेत देता है कि एलएसी पर भारत और चीन के बीच में जो गतिरोध चल रहा है वह भारत और चीन के बीच में एक द्विपक्षीय मुद्दा है। देखिए, यह सही है कि वर्तमान में भारत और चीन के बीच में कूटनीतिक संबंध अपने निम्न स्तर पर पहुंच चुका है। मतलब ये कि स्थिति सामान्य नहीं है और ऐसी स्थिति में अगर अमेरिका जैसे देशों के द्वारा भारत का समर्थन किया जाता है तो यह एक अच्छी बात है। परंतु भारत ने हमेशा से विश्व को यह बताया है कि पड़ोसियों के साथ उसे जो भी चुनौतियां मिलती है वह चुनौतियां हमेशा से भारत के लिए एक द्विपक्षीय मुद्दा होता है, जिसका अर्थ है कि भारत रणनीतिक स्वायत्तता पर हमेशा से बल देता रहा है। तो इस प्रकार इस संपादकीय में हमने टू प्लस टू वार्ता, उससे उपजे सवाल और भारत के लिए इसके क्या मायने हैं पर चर्चा की। चलिए अब हम बढ़ते हैं अपने दूसरे संपादकीय की ओर, जिसका शीर्षक है रियल एस्टेट। इस संपादकीय को लिया गया है द हिंदू न्यूज़पेपर से और यह संपादकीय gs paper टू में शामिल विषय संघीय ढांचे से संबंधित विषय एवं चुनौतियां के दृष्टिकोण से महत्वपूर्ण है। चलिए देखते हैं इस संपादकीय को भी विस्तार के साथ। इस संपादकीय का आधार है जम्मू कश्मीर विकास अधिनियम। इसके अंतर्गत गृह मंत्रालय ने 111 पन्नों की अधिसूचना जारी की है। आइए देखते हैं कि इसके प्रमुख बिंदु क्या है। गृह मंत्रालय ने जिस अधिसूचना को जारी किया है उस अधिसूचना के द्वारा जम्मू कश्मीर में अभी तक जो भूमि कानून चल रहे थे उस भूमि कानून में बदलाव कर दिए हैं। उसके अलावा जम्मू कश्मीर में पहले के जो कानून थे उन कानूनों में से 11 कानूनों को निरस्त कर दिया गया, उसे समाप्त कर दिया गया। फिर जम्मू कश्मीर के पुराने कानूनों में जो वाक्य प्रयोग किया जाता था राज्य के स्थायी निवासी, तो इस वाक्य को भी हटा दिया गया है। उसके अलावा एक महत्वपूर्ण बात यहां पर यह है कि भूमि निपटान से संबंधित जो संशोधन करने की शक्ति है, तो इस अधिसूचना के द्वारा इस संशोधन करने की शक्ति को केंद्र ने अपने हाथों में ले लिया है। वहीं अब गैर निवासी, मतलब ये कि जो गैर निवासी हैं वो जम्मू कश्मीर संघ शासित प्रदेश में जमीन को खरीद सकते हैं। तो मतलब ये कि अब देश के सभी नागरिक जम्मू कश्मीर संघ शासित प्रदेश में जमीन को खरीद सकते हैं। उसके अलावा इसमें यह भी प्रावधान है कि जो कृषि योग्य भूमि है जम्मू कश्मीर संघ शासित प्रदेश में, तो उसका गैर कृषि उपयोग नहीं हो पाएगा। परंतु यहां पर एक प्रावधान यह भी है कि अगर कृषि योग्य भूमि का उपयोग स्वास्थ्य, शिक्षा जैसी सेवाओं के विकास में हो रहा है तो फिर कृषि योग्य भूमि का उपयोग किया जा सकता है। अब देखिए कि जिस जम्मू कश्मीर विकास अधिनियम के अंतर्गत गृह मंत्रालय ने अधिसूचना जारी की है तो उसके पक्ष में भी बातें हो रही है, वहीं उसकी आलोचना भी हो रही है। तो जरा एक नजर पहले हम डालते हैं पक्ष पर।
अब यहां पर बात यह कही जा रही है कि जम्मू कश्मीर को जो विशेष दर्जा प्राप्त था अनुच्छेद 370 के अंतर्गत, तो जब उसकी समाप्ति हो गई तो उस समाप्ति के बाद यह जो नया भू कानून लाया गया है, भूमि से संबंधित जो नए कानून लाए गए हैं, तो यह एक तार्किक कदम है। मतलब यह कि जो पुराने भूमि कानून थे उसको जो बदल दिया गया है, तो यह एक तार्किक कदम है। क्यों ऐसा? इसलिए क्योंकि अब जो भूमि कानून में परिवर्तन हुआ है उससे राज्य में निवेश की दर में वृद्धि होगी, उसके अलावा लोगों का मुक्त आवागमन हो पाएगा और जम्मू कश्मीर का जो बाजार है उस बाजार का एकीकरण हो पाएगा देश के अन्य जो बाजार हैं उसके साथ। मतलब यह कि राष्ट्रीय बाजार एकीकरण की प्रक्रिया पूर्ण होगी। इससे भी क्या होगा, विकास की गति बढ़ेगी और विकास की अगर गति बढ़ती है तो फिर रोजगार अवसरों का सृजन होगा और अगर रोजगार अवसरों का सृजन होता है तो फिर लोगों के जीवन स्तर में भी बढ़ोतरी होगी। परंतु इस जो सकारात्मक पहलू है, इस सकारात्मक पहलू के अलावा यह जो नया कानून लाया गया है इसकी आलोचना भी की जा रही है। वह किस रूप में की जा रही है जरा उस पर गौर कीजिए। अब यहां पर बात यह कही जा रही है कि जो नया कानून है वह नया कानून देश के सभी नागरिकों को जम्मू कश्मीर संघ शासित प्रदेश में भूमि खरीदने और वहां पर निवेश करने की अनुमति देता है। अब आशंका इस बात की है कि जम्मू कश्मीर की जो अपनी विशिष्टता है वह विशिष्टता प्रभावित हो जाएगी, खासकर जनसांख्यिकीय परिवर्तनों के कारण, क्योंकि उसमें देश के अलग-अलग भागों के लोग भी रहने लगेंगे। और इससे पहले जो 35 ए मौजूद था उसके द्वारा जम्मू कश्मीर की इस विशिष्टता को संरक्षित रखने का प्रावधान उस 35 ए में मौजूद था। वहीं देखिए आगे क्या बात हो रही है। आगे यह बात कही जा रही है कि जो नया कानून बनाया गया है उसमें क्या बात कही जा रही है। उसमें यह बात कही जा रही है कि क्षेत्र के निवासियों की मदद मिलेगी इस नए भू कानून के द्वारा। तो आलोचकों का यह कहना है कि अच्छा यह होता है कि जो नया कानून बनाया गया है उस नए कानून के बनाने में जो स्थानीय लोग हैं उनसे सलाह मशवरा किया जाता है। वहीं देखिए आगे क्या बात कही, आगे यह बात कही गई है कि भारतीय संविधान के अनुच्छेद 371 के द्वारा कई ऐसे राज्य हैं जिनके भूमि से संबंधित स्वामित्व एवं हस्तांतरण के अधिकार को संरक्षित किया गया है। तो ठीक इसी प्रकार के प्रावधान जम्मू कश्मीर के लिए क्यों नहीं किए गए? फिर आगे क्या है वो देखिए, आगे यहां पर यह बात है कि 5 अगस्त 2019 को केंद्र सरकार के द्वारा यह जो निर्णय लिया गया कि जम्मू कश्मीर को जो विशेष राज्य का दर्जा प्राप्त उसको समाप्त कर दिया जाए, तो इस निर्णय को सुप्रीम कोर्ट में चुनौती दी गई है। अब अगर केंद्र सरकार यह सोचती है कि जम्मू कश्मीर की राजनीतिक पार्टियां धीरे-धीरे जम्मू कश्मीर की इस नई स्थिति को स्वीकार कर लेगी, तो स्वीकार कर भी सकती थी, परंतु यह जो नया भूमि कानून लाया गया है वह इस दिशा में एक बाधा उत्पन्न कर सकता है, क्योंकि कश्मीर एक ऐसा स्थान है जहां पर लोग सरकार के द्वारा किए जा रहे हर कार्य को उनकी राजनीतिक पहचान और उनकी धार्मिक पहचान के लिए वो उसे खतरा समझते हैं। वहीं देखिए, जो भूमि कानून लाया गया तो उसमें People's Alliance for Gupkar Declaration से संबंधित जितनी राजनीतिक पार्टियां हैं उन्होंने इस भूमि कानून को लोगों के अधिकार पर एक गंभीर चोट की संज्ञा दी। अब देखिए, निष्कर्ष रूप में यहां पर यह बात कही जा सकती है कि 30 अक्टूबर से पहले, मतलब जल्द से जल्द सरकार लद्दाख केंद्र शासित प्रदेश के लिए भी भूमि कानून को लाने वाली है। अब केंद्र ने यहां पर यह आश्वासन दिया है कि जो नया भूमि कानून लाया जाएगा लद्दाख केंद्र शासित प्रदेश के लिए, तो उसमें लोगों के हित को सुरक्षा मिलेगी। आखिर कौन-कौन से हित को सुरक्षा मिलेगी? तो भाषा से संबंधित हित उनको सुरक्षा मिलेगी, जो जनांकिकी संबंधित जो हित है उसको सुरक्षा मिलेगी, भूमि जो अधिकार है उनको सुरक्षा मिलेगी और रोजगार से संबंधित जो उनके हित है उनको सुरक्षा मिलेगी। लेकिन यहां पर यह बात कही जा सकती है कि जो आश्वासन केंद्र के द्वारा इन केंद्र शासित प्रदेशों को दिया जा रहा है तो वह लिखित रूप में कानून में उपस्थित होना चाहिए। देखिए, निवेश को प्रोत्साहन मिले यह एक अच्छी बात है, परंतु यह बुद्धिमानी तब मानी जाएगी जब इसका परिणाम इन क्षेत्रों में राजनीतिक अस्थिरता के रूप में ना देखने को मिले। तो इस प्रकार इस संपादकीय में हमने जम्मू कश्मीर विकास अधिनियम से संबंधित दोनों पक्षों पर विचार किया। अब हम बढ़ते हैं अपने तीसरे और अंतिम संपादकीय की ओर, जिसका शीर्षक है एडिंग डायग्नोसिस। इस संपादकीय को लिया गया है फाइनेंशियल एक्सप्रेस से और यह संपादकीय gs paper थर्ड में शामिल विषय नई प्रौद्योगिकी का विकास के दृष्टिकोण से महत्वपूर्ण है। चलिए देखते हैं इस संपादकीय को भी विस्तार के साथ। इस संपादकीय का आधार है अल्जाइमर रोग एवं कृत्रिम बौद्धिकता। तो देखिए मामला क्या है। मामला यह है कि कंप्यूटर की कंपनी आईबीएम और फार्मास्यूटिकल्स मतलब बायोफार्मास्यूटिकल्स की कंपनी फाइजर, तो इन दोनों कंपनियों ने संयुक्त रूप से अल्जाइमर रोग के शुरुआती स्तर की पहचान के लिए अध्ययन किया और अध्ययन के लिए इन्होंने आधार लिया क्या, 1948 ईस्वी में फ्रेमिंघम हार्ट स्टडी के लैंग्वेज डेटा का। लैंग्वेज डेटा एक ऐसी तकनीक है जिससे स्पीच इंपेयरमेंट को प्राप्त किया जा सकता है, मतलब उसकी पहचान की जा सकती है। अब स्पीच इंपेयरमेंट क्या होता है? स्पीच इंपेयरमेंट का मतलब यहां पर यह है कि बोलने में तकलीफ होना, उच्चारण करने में तकलीफ होना। और स्पीच इंपेयरमेंट यह अल्जाइमर की पहचान के लिए अत्यंत ही आवश्यक होता है। तो जो आईबीएम और फाइजर के द्वारा अध्ययन किया गया, उस अध्ययन में यह पाया गया कि नॉन लिंग्विस्टिक डिटर्मिनेंट्स, आखिर नॉन लिंग्विस्टिक डिटर्मिनेंट्स क्या होता है? जैसे हंसना, रोना, सीटी बजाना, और डेमोग्राफिक वेरिएबल्स मतलब एज, जेंडर, एजुकेशन और न्यूरोसाइकोलॉजिकल टेस्ट। न्यूरोसाइकोलॉजिकल टेस्ट क्या होता है? संज्ञानात्मक मतलब दिमाग की क्षमता का अध्ययन करना, जैसे लोगों के ध्यान देने की क्षमता, कंसंट्रेशन की बात, भाषा और मेमोरी, वो सब के सब न्यूरोलॉजिकल टेस्ट के अंतर्गत आते हैं। तो अध्ययन में यह पाया गया कि non linguistic determinants, demographic variables और न्यूरोसाइकोलॉजिकल टेस्ट की तुलना में लिंग्विस्टिक मॉडल की शुद्धता का जो स्तर है वो काफी उच्च है। मतलब किसमें? अल्जाइमर की पहचान में वो कितना है? वो 73% है। वहीं अगर केवल नॉन लिंग्विस्टिक डिटर्मिनेंट्स लिया जाए तो इसकी शुद्धता का जो उच्च स्तर वो कितना है? 64%। और अगर दोनों को मिला लिया जाए, मतलब लिंग्विस्टिक मॉडल और नॉन लिंग्विस्टिक डिटर्मिनेंट्स, इन दोनों को मिला लिया जाए तो शुद्धता का स्तर कितना होता है? 72%। वहीं इस अध्ययन में यह भी बात देखी गई कि अगर अल्जाइमर की भविष्यवाणी की बात की जाए, मतलब पूर्व सूचना, तो पूर्व सूचना महिला ज्यादा देते हैं पुरुषों की तुलना में। और अगर छात्रों के स्तर पर देखा जाए तो प्राथमिक विद्यालय के जो छात्र वह पूर्व सूचना देते हैं कॉलेज में पढ़ने वाले छात्रों की तुलना में। वहीं इस अध्ययन में यह भी पाया गया कि माइल्ड जो अल्जाइमर है उसके निदान में जो औसत समय लगता है वह कितना होता है? 8 वर्ष। यहां पर यह जानना जरूरी है कि अल्जाइमर आखिर है क्या। तो देखिए, मस्तिष्क कोशिका में और उसके बाहर जब अनियंत्रित प्रोटीन का निर्माण होता है तो अल्जाइमर रोग होता है, और इससे व्यक्ति की जो मेमोरी होती है या स्मृति वो प्रभावित होने लगता है, और साथ ही मस्तिष्क की कार्यप्रणाली भी प्रभावित होने लगती है। अब हमें यह पता है कि ब्रेस्ट कैंसर, किडनी डिजीज और यहां तक कि कोविड नाइनटीन के निदान या डायग्नोसिस की दिशा में आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के द्वारा काफी मदद मिली है। अब आईबीएम और फाइजर ने अपने अध्ययन में यह देखा कि अल्जाइमर के इलाज में भी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस मददगार साबित हो सकता है, परंतु आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की सटीकता इस बात पर निर्भर करती है कि जो डेटा उपलब्ध है उसकी गुणवत्ता कैसी है और उसकी मात्रा कितनी है। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की सटीकता की दर जितनी उच्च होगी, मतलब जितनी शुद्ध होगी, उतना ही रोग का निदान संभव हो पाएगा। तो इस प्रकार हमने आज तीन अलग-अलग विषय पर तीन अलग-अलग संपादकीय को देखा। ये रहा आज का प्रश्न। प्रश्न है कि अगर कोई दो देश संयुक्त रूप से किसी तीसरे देश के साथ वार्ता करते हैं तो वार्ता का यह रूप कहलाता है। चार ऑप्शन है, option A two plus one, option B one plus one plus one, option C four minus three और option D one plus one. Comment section में आपके जवाब का इंतजार रहेगा। इसके साथ ही इस वीडियो को यहीं समाप्त करते हैं। फिर मिलेंगे नई जानकारी के साथ। नमस्कार।
Don't forget to like, share and subscribe to our channel and press the bell icon to never miss an update.